हेलो दोस्तों, नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ मेरे और मेरे फैमिली के तरफ से। तो दोस्तों, मैं छत पे आई हूँ तो यहाँ पर गमले में मैंने प्याज लगाया है तो बड़े बड़े हो गए थे। तो आज मैं इसी की रेसिपी बनाकर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए मैं प्याज को काट लेती हूँ। और देखिए, इसी में मैंने धनिया भी लगाया है जो अभी बहुत छोटा है। और दूसरी तरफ देखिए, मैंने यहाँ पर लहसुन और धनिया लगाई हूँ जो कि अभी बहुत छोटा है। और साथ ही साथ मैं प्याज भी लगाई थी, जो प्याज बड़ा हो गया है। प्याज बहुत जल्दी बढ़ जाता है। तो चलिए इसे भी काट लेते हैं। और यहीं धूप में बैठे बैठे मैं देखिए प्याज को भी साफ़ कर ली हूँ। अब चलती हूँ नीचे। तो यहाँ पर नीचे आ गई हूँ। इधर देखिए तड़के के लिए मैंने एक चम्मच लहसुन, एक चम्मच अदरक और दो बड़ी हरी मिर्च को काट ली हूँ और दो बड़े आलू। और यहाँ पर प्याज को भी धोकर मैं बारीक काट ली हूँ। तो अब चलते हैं, बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई को गरम कर लिया है। इसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल एक बड़ा चम्मच, और इसके जगह पर आप किसी भी कुकिंग ऑयल में बना सकते हैं। अब इसमें मैं चुटकी भर हींग डाल दी हूँ। अब डालेंगे इसमें अदरक लहसुन बारीक कटे हुए। आप चाहे तो इसे ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। तो इसको एक मिनट हो गया है। अब इसमें हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च और आलू को डालकर अच्छे से भूनेंगे। तो इसी में हम आलू को मिला लेते हैं अच्छे से तड़के में, और आंच को स्लो ही रखेंगे और इसे ऐसे ही चलाते हुए भून लेंगे। इस तरीके से बनाने से प्याज की सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनता है। तो देखिए आलू अच्छे से भून गया है, यानी ये आधा पक गया है आलू, क्योंकि प्याज की सब्ज़ी पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, वो ज़्यादा ज़्यादा चार से पाँच मिनट में बन जाता है। तो अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल दी हूँ, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच गरम मसाला डाल दी हूँ। अगर आपको गरम मसाला नहीं पसंद है तो यहाँ पर आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन गरम मसाला डालने से बहुत बढ़िया बनता है। एक बार आप ज़रूर बनाकर देखिए। तो अच्छे से मसाले को भी हम इसी तेल में भूनेंगे, अलग से पानी इसमें नहीं डालेंगे। अब इसमें हम कटे हुए हरे प्याज को डाल देंगे। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे, एक साथ हम नहीं डालेंगे। तो दोस्तों, मैंने ऑलरेडी एक प्याज की सब्ज़ी की रेसिपी अपलोड की हुई हूँ, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो जाकर आप देख सकते हैं।
उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और अगर आप मेरे चैनल में या मेरे वीडियो में नए हैं तो प्लीज़ आप मेरा आने वाले वीडियो को भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन मिल जाए आप लोगों को। और आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तीन से तीन मिनट या फिर पूरा ही देखें। तो देखिए अच्छे से मैंने मिला लिया है। अब इसे हम ढककर थोड़ी देर दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर दो मिनट के बाद मैं देख रही हूँ सब्ज़ी को। तो इसको ऊपर नीचे चला लेंगे अच्छे से ताकि जले ना नीचे, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में नीचे जल्दी जलने लगता है। तो अब इसमें दोस्तों हम पानी डालेंगे। तो मैं इसे रसेदार बना रही हूँ, थोड़ा ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, बस थोड़ा ही पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें साथ ही साथ नमक को भी डाल देंगे। तो नमक मैं अपने टेस्ट अनुसार डाल रही हूँ, जितना मैं खाती हूँ। और नमक को मिला करके इसे भी ढक देंगे। तो एक बार आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत अच्छा लगता है। इसे आप चावल, रोटी, पराठा जिसके साथ भी आपको मन करे आप खा सकते हैं, लेकिन मुझे चावल के साथ ज़्यादा पसंद है, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा इसमें रसेदार बनाई हूँ। और प्याज का सीज़न है तो आप भी बनाइए, और आसानी से मिल मिल जाता है ठंडी में। और इधर देखिए आलू भी पक गया है और सब्जी का कलर बहुत अच्छा आया हुआ है, देख सकते हैं आप। तो दोस्तों आज की मेरे प्याज और आलू की सब्ज़ी की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी हुई हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना और वीडियो को लाइक, कमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।